जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का शिक्षक परिवार GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। मैं उम्मीद करता हूं कि आप बिहार शिक्षक भर्ती के लिए पूरी तरीके से तैयार होंगे। हर बहन हर भाई के अंदर एक डर भी होगा, लेकिन उस डर को बाहर रखिएगा और पेपर को बहुत अच्छे से दीजिएगा, क्योंकि आपको एक सीट लेनी है और उस सीट के लिए आपको हर बहन हर भाई को एक अग्रिम शुभकामनाएं इस भाई की तरफ से। दोस्तों, आपको बहुत आसान तरीके से बता देते हैं कि परीक्षा के पहले एंट्री तक और पेपर करने तक दो मिनट की वीडियो, शॉर्ट वीडियो में समझो कि आपकी सारे डाउट क्लियर कर दे, क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है और कैसे पेपर करना है और कौन परीक्षा कब देगा। सबसे पहली बात आती है तो समझ लीजिएगा दोस्तों। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि परीक्षा की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। मुझे उम्मीद है कि परिवार में आपके इंतजार कर रहे होंगे एक सिलेक्शन के लिए, तो आप भी यहां पर कमर कस लीजिएगा, क्योंकि देखिए परीक्षा को उस मूड से दीजिएगा कि आपके लिए कोई डर वाली बात नहीं है। दो ही काम होते हैं, पेपर अच्छा होता है, पेपर खराब होता है। इसलिए प्रेशर लेने से चीजें खराब होती हैं तो मत लीजिए, आसान होती हैं तो जरूर लीजिएगा। तो इसलिए खराब हो रही है भैया चीजें मत करो, है ना, जो चीज आपके लिए निगेटिव है। सबसे पहले एग्जाम डेट दोस्तों याद रखिएगा क्या है। एग्जाम डेट जो है वो आपकी क्या है, 24, 25, 26 को है, सबको पता है। 24 की बात अगर कर लेते हैं और 25 की बात कर लेते हैं, ध्यान दो, 24-25 में प्राइमरी का पेपर होता, पीआरटी का पेपर होगा और ये प्राइमरी वाला पेपर दो दिन चलेगा। सामान्य अध्ययन का प्राइमरी का पेपर 24 तारीख को होगा। 24 तारीख को हर बहन हर भाई बैठेगा, लेकिन फर्क इतना होगा कि 24 तारीख को जो पेपर है वो पीआरटी का पेपर है, 1 से 5 तक का पेपर है, वो प्रथम पाली और द्वितीय पाली में होगा। और प्रथम पाली में जो हमारे पुरुष साथी हैं वो देंगे, 2 घंटे का पेपर ये होगा। 10 से 12 जो है, यानी 10 से 12 पेपर शुरू होगा, 10 बजे से और 12 बजे तक, ठीक है। इसलिए एंट्री की बात करें तो एंट्री 1 घंटे पहले होगी, बिल्कुल यहां पर एंट्री में कतई कमी नहीं करना है, पहले चले जाना है, ठीक है। द्वितीय पाली में महिला साथी आएंगी। पीआरटी प्राइमरी लेवल का पेपर अगर आपको देना है तो 24 तारीख और 25 तारीख में महिला साथी 24 तारीख को 3:30 से पेपर देंगी, 2 घंटे तक पेपर चलेगा, 1 घंटे पहले इनको भी प्रवेश लेना है। और याद रखना है कि बचा 25 तारीख और 25 तारीख में इन दोनों को फिर से देना है, जिसमें भाषा, ध्यान दो, 25 तारीख में फिर से देना है, यानी इसमें फिर से जो है आपको भाषा देना है। तो भाषा के लिए पुरुष साथी और महिला साथी फिर जो है देंगे, यानी एक दिन रुकना पड़ेगा। बात खत्म हो गई बहुत आसान भाषा में। आप समझिए, 26 तारीख में वो पेपर देंगे जो नौ दसवीं के लिए हैं और द्वितीय पाली में देंगे ग्यारह और बारहवीं के लिए, ठीक है ना। बात खत्म हो जाती है। अब बात आती है एडमिट कार्ड क्या ले जाएं, क्या ना ले जाएं। सबसे पहली बात तो एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए कुछ वो आपकी आईडी और पासवर्ड वाला, मैं उम्मीद है कि आपने निकलवा लिया होगा, है ना दोस्तों। अब समझो यहां पर दो पॉइंट में कहता है पासपोर्ट साइज फोटो, एक दो फोटो एक्स्ट्रा ही लिए जाना, कोई दिक्कत नहीं जो आपके उसमें लगा हुआ है। कहता है एडमिट कार्ड जो है ना, एडमिट कार्ड मैंने लिख के, ये मेरा अनुभव कहता है कि एडमिट कार्ड जो है वो आपको ले जाना है, क्योंकि आपको दो दिन कहीं ना कहीं उसमें लगना है, दो से तीन दिन लगना है। तो एडमिट कार्ड के दो तीन जो है आपको फोटोकॉपी निकलवा लेना है। तो तीन कॉपी तो आपको एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी निकाल लेनी, निकाल लेनी है, जिससे आपको परेशानी ना जो है झेलनी पड़े। हो सकता है आप नए हो, वहां जाएं और आपका एडमिट कार्ड गुम हो जाए और आप परेशान, उस अल, उसको अलग अलग रखिएगा, ठीक है। एक घंटा पहले जो है गेट के अंदर बिल्कुल हो जाए एंट्री। मैं फिर से कहता हूं कि एक घंटे पहले आपको क्या कर लेना है, एंट्री ले लेना है प्यारे, है ना। हर बहन हर भाई को, आप सभी को मैं बताना चाहता हूं, जितने भी परिवार हैं उनमें एक बहुत डर बैठा हुआ है कि इस पेपर में कैसे क्या करना है। सबसे पहली बात, एंट्री लेने के बाद, बैठने के बाद अपने आप को बहुत कैसा कर लें, अपने आप को बहुत शांत कर लें। शांत होकर पानी पी लें और पानी पीने के बाद देखो माइंड का खेल होता है। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिनका पेपर एग्जाम हॉल में तो बिगड़ जाता, लेकिन उसी पेपर को घर में आके बैठ के सॉल्व करे तो वो सही हो जाता है। तो बात सिर्फ इतनी है, क्यों ऐसा होता है? क्योंकि माइंड का खेल होता है। बिल्कुल शांत कर ले माइंड को, पानी पी ले आराम से, जल्दबाजी नहीं, ना कुछ भी भरने में जल्दबाजी, कोई काम गलत नहीं करना। ये ऐसा ना हो जाए कि हम जा रहे हैं, पैसा भी बर्बाद कर रहे हैं और पेपर में ये कहने को हो जाए अरे देखो मेरे से ये गलती हो गई। ये गलती वाला पॉइंट आना नहीं चाहिए ना। तो पहला पॉइंट ये होना चाहिए हमने एंट्री नहीं ले पाई, मैं लेट पहुंचा या लेट पहुंची। दूसरी, हमारे पास एडमिट कार्ड, फोटोकॉपी ये वगैरह नहीं। और तीसरी चीज देखिएगा, पासपोर्ट साइज फोटो के साथ साथ एक आपकी क्या है, एक आपको मैंने यहां पर नहीं मेंशन किया, जो आपको सबको पता होता है कि हमें एक आईडी प्रूफ ले जाना है जो हमारी नेशनल वोटर आईडी है, ठीक है ना। कोई भी आईडी आपको ले जानी है, कौन ओरिजिनल वाली ले जानी है, जिससे वो परख पाए कि हां आप ही हो या नहीं हो। चौथी चीज आपको सबसे अहम याद रखनी है कि जितना प्रेशर दबाव है वो अपना बाहर रख के आना एग्जाम हॉल के। एग्जाम हॉल में एंट्री करने से पहले अपने आप को मजबूत बना लें, शांत कर लें और उसके बाद पेपर के रण क्षेत्र में कूद जाएं। हर बहन हर भाई को सफलता मिलेगी। इन्हीं शब्दों के साथ आपको बहुत बहुत एक बार क्या एग्जाम की हार्दिक शुभकामनाएं। ये अपने मित्रों में वीडियो को शेयर कर दो और ईमानदारी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लो राष्ट्रहित में, क्योंकि हम बनाते हैं शिक्षक और शिक्षिका ईमानदार, ईमानदारी के साथ सिलेक्शन लेने के लिए। अपने भाई GURUJI WORLD EXAM STUDY यानी अपने भाई धीरज द्विवेदी को के चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप भी हमारा एक परिवार हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।
आप सभी मस्त रहें और यूं ही मुस्कुराते हुए पेपर हॉल से वापस आएं। हर बहन हर भाई को एक बार बहुत सारा GURUJI WORLD EXAM STUDY की तरफ से ढेर सारा प्यार। जय हिंद।